बादलों के बीच एक सुन्दर परिलोक हुआ करता था उस परिलोक में दो सोतेली बहने रहा करती थी बड़ी बहन का नाम सोफिया परी था और छोटी बहन का नाम जैस्मिन परी जैसा कि सभी का मानना है कि सोतेली बहनों में कभी प्यार नहीं रह सकता लेकिन सोफ्या परी और जैस्मिन परी दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करती थी और हमेशा एक दूसरे के साथ रहती थी दोनों बेहनों का इतना प्यार और गहरा साथ देखकर परी लोग के कुछ परीयों को बहुत जलन होती थी कुछ परिया तो कई बार दोनों बेहनों के बीच में लड़ाई करवाने के भी कोशिश करती रहती थी एक दिन जैस्मिन परी को महल में ना देखकर सोफ्या परी परिशान हो जाती है अरे ये जैस्मिन परी कहा है इतना समय हो गया और अभी तक वो मेरे पास नहीं आई क्यों हूँ तुम्हें पता है ना आज हमें परी लोग के सबसे सुन्दर बगीचे में पिकनिक मनाने जाना था हाँ सोफ्या दीदी मैं भी पिकनिक पर जाने के लिए कल से ही तैयारी कर रही थी लेकिन सुबह से मुझे बहुत चक्कर आ रहा है जैस्पिन परी की बात सुनकर सोफ्या परी उसका सिर्च हूती है और बोलती है अरे तुम्हें तो बुखान है तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया आज मैं पूरे दिन तुम्हारा ख्याल रखूंगी नहीं नहीं दीदी मेरी तबियत इतने भी खराब नहीं है आप अपनी कुछ सहेलियों के साथ पिकनिक मनाने चली जाओ मैं दवाई लेकर पूरे दिन अराम करूंगी तो ठीक हो जाओंगी लेकिन मेरे लिए सबसे जरूरी तुम हो मैं तुम्हें इस आलत में छोड़कर पिकनिक मनाने कैसे जा सकती हूँ इतना कहकर सोफ्या परी उस दिन सारा टाइम जैस्मिन परी का ख्याल रखती है अगले दिन जैस्मिन परी बिल्कुल ठीक महसूस करने लगती है देखो दीदी आपने मेरा इतना ध्यान रखा कि मैं इतनी जल्दी ठीक हो गई चलो आज हम दोनों पिकनिक मनाने चलते हैं इतना कहकर दोनों परी बेहने बगीचे में घूमने चली जाती हैं उसी परी लोग में एक जोया परी थी जोया परी दोनों सौतेली परी बेहनों से बहुत जलती थी जब भी परी लोग में कोई उन दोनों बेहनों की तारीफ करता था तो जोया परी को बहुत गुस्सा आता था एक दिन जोया परी अपने आप में कहती है इन दोनों सौतीली बहनों में इतना प्यार क्यों है? मैंने आज तक कितनी भी कोशिश क्यों ना की हो? लेकिन इन दोनों की लड़ाई कभी नहीं करवा पाती हूं अब तो परी लोग में इन दोनों बहनों की तारीफ भी होने लगी है इन दोनों के आगे तो मैं किसी को दिखाई ही नहीं देती, अगर ऐसे ही चलता रहा, तो आगे चलकर ये दोनों बहने परी लोग की रानी बन जाएंगी, फिर तो मुझे भी इन दोनों की जीहुजूरी करनी पड़ेगी, अपना भविश्य ठीक करने के लिए मुझे इन दोन परी लोग जाने की बात कर रही है, ये सही मौका है उन दोनों बहनों को सबक सिखाने के लिए, अब मैं उन दोनों परी बहनों में से किसी एक परी का काम तमाम कर दूँगी, ऐसा बोलकर जोया परी बहुत खुश होती है, दो दिन बाद परी लोग की परिया प्रित्वी ल जंगल में पहुंच जाती हैं जैस्मीन परी सोफ्या परी से कहती है दीदी यह जंगल तो बहुत घना और डरावना लग रहा है हाँ इसलिए तुमकेले कहीं मत जाना जहां भी जाओगी मुझे लेकर जाना इस तरह दोनों बेहने सभी परियों के साथ जंगल में घूम रही ह होती हैं देखते ही देखते अंधिरा चा जाता है और तभी अचानक जैस्मीन परी अपनी बहर और बाकी परियों से अलग हो जाती है अरे मैं तो खो गई हूँ अब मैं परी लोग वापस कैसे जाओंगी जैस्मीन परी ऐसा बोल कर बहुत रोती है लेकिन तभी एक है यह सही मौका है अभी के अभी मैं जैस्मीन परी को कुए में धक्का दे देती हूं इतना बोलकर जोया परी जैस्मीन परी को कुए में धक्का दे देती है अंधेरा होने की वजह से जैस्मीन परी को नजर नहीं आता कि आखिर उसे धक्का किस ने दिया है जैस्मीन परी क और वही दूसरे दरफ जोया परी बाकी परों के पास चली जाती है सोर्फिय परी को जैश्मिन परी कही नजर नहीं आरही होतीं तो वह बहुत परिशान हो जाती है अरे यह सारी खा के छा meer गेर चोरा के में 911 कहीं पाऊंगो div सोफिया परी जैस्मिन परी को जंगल में ढूनने लगती है। लेकिन कुस्सा में इधर उदर तक ढूनने पर भी जैस्मिन परी उसे कहीं नहीं मिलती। उसके बाद सोफिया परी जोड जोड से आवाज लगाने लगती है। जैस्मिन परी कहा हो तुम मेरी बहन कहा हो तुम इस तरह आवाज लगाते हुए सोफ्या परी जैस्मिन परी को डूणने लगती है डूणते दूणते सोफ्या परी उस कुए के पास पहुच जाती है जिसमें जैस्मिन परी होती है सोफ्या परी कुए के अंदर जैस्मिन परी जैसे तैसे करके सोफ्या परी जैस्मिन परी को कुई से बाहर निकालती है। सोफ्या परी जैस्मिन परी को होश में लाने के लिए अपनी जादवी शक्तियों का इस्तमाल करने वाली ही होती है। तब ही वहाँ पर जोया परी आ जाती है। और बोलती है। सोफया परी तुम्हें पता नहीं है क्या परी लोग के कानून के हिसाब से अगर तुमने अपनी शक्तियों का इस्तेमाल प्रत्वी लोग पर किया तो फिर तुम्हारी सारी शक्तियां खतम हो जाएंगी कोई बात नहीं जोया परी मेरी बहन से ज़्यादा ज़रूरी मेरे लिए कुछ भी नहीं है इतना मोलकर सोफया परी अपनी ज़ादूई छड़ी गुमाती है और अपनी ज़ादूई शक्तियों का इस्तामाल करकी जैस्मिन परी को होश में ले आती है उसके बाद सोफ्या परी जोया परी को कहती है जोया परी मैं अपने बेहन के लिए कुछ भी कर सकती हूँ रिष्टे सगे या सोतेले हो लेकिन प्यार और लगाव से बने रिष्टे को कोई भी नहीं तोड़ सकता है सोफ्या परी की बाते सुनकर जोया परी को अपनी गलती का एसास हो जाता है और वो दोनों बेहनों से अपने गलती की माफी मांगती है उसके बाद सभी परियां वापस परी लोग लोड़ जाती है उस दिन के बाद से फिर से सोफ्या परी और जैस्मिन परी एक दूसरे के साथ हसी खुशी रहने लगती है जादूई गुलाब मिश्टी के माता पिता उसके बच्पन में ही गुजर गई थी इसलिए वो अपने भाई के पास ही पली बढ़ी थी लेकिन मिश्टी की भावी संता उसे बिल्कुल पसंद नहीं करती थी संता मिश्टी की भाई रमेश से मिश्टी की शिगायत करती है और ऐसी ही आई दिन वो रमेश के कान किसी ना किसी बात से भरती ही रहती थी संता की बात सुनकर एक दिन रमेश मिष्टी को घर से निकाल देता है मिष्टी अपने भाई के सामने बहुत रोई, बहुत गड़गड़ाई लेकिन किसी ने भी मिष्टी की बात नहीं सुनी वो बहुत दुखी होकर घर से जंगल में चलते गई जंगल में चलते चलते मिष्टी को एक बुड़ी अम्मा मिलती है ए लड़की, जरा रुक, वहां कहां जा रही है? वहां तो घना जंगल है अब इस जंगिल के लावा मेरा कोई ठिकाना नहीं है अम्मा ये क्या कह रही है? तेरे माँ बाप कहां है? वो तो मेरे बचपन में ही चल बसे थे बचपन से मैं अपने भाईया के घर पर रह रही थी लेकिन अब तो नहोंनी भी मुझे अपने घर से निकाल दिया अरे अरे मेरी बच्ची तो मेरे बासा, मेरे साथ ही मेरे घर चल बुड़ी अम्मा मिष्टी को अपने साथ अपने घर ले जाती है और वहां से पानी पीने को देती है ले बेटा थोड़ा पानी पी और साथ में ये मिठाई खा तेरा मूद तो बिल्कुल सुख गया है मिष्टी मिठाई खाती है और पाने पीती है उसके बाद अम्मा मिष्टी से कहती है सुन बेटा ना तेरा कोई है ना मेरा कोई है तो आज से मेरे पास ही रहना ठेक है अच्छा ठेक है अम्मा मैं आपके पास ही रहूंगी लेकिन मेरी एक छोटी से शर्थ है क्या शर्ट है आपके बड़ी महर्बानी मैं ऐसे ही आपके पास नहीं रहूंगी बदले में मैं तुम्हारे घर का सारा काम करूंगी साथी माहा जाकर तुम्हारी मदद भी करूंगी अम्मा हस्ते हुए कहती है बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही होगा अगली सुभा मिस्ट्री बुढ़ी अमा से कहती है ओ बुढ़ी मा सारा काम तो खतम हो गया अब आप ही बता दो क्या काम करूं मैं ओ हो इस लड़की की बात तो सुनो काम खतम हो गया तो मैं क्या करूं अब तुझे और काम कहां से ला कर दूं तो अब क्या मैं ऐसी ही बैठी रहूं? तू एक काम कर सकती है अच्छा वो क्या? हमारे बगीचे में गुलाब के बहुत सुन्दर सुन्दर फूल लगे हैं तो वो सब लेकर बाजार में बेचने जा सकती है ठीक है? तो फिर मैं यही करती हूँ ठीक है? तो जाकर देखना तुम्हें दो रंग के गुलाब के फूल मिलेंगे एक पीला और एक गुलाबी उस गुलाबी गुलाब पर हाथ मत लगाना सिरफ पीला गुलाब लेकर वहां से चले जाना ठीक है? उसके बाद मिश्टी ऐसा ही करती है बगीचे से सारे पीले गुलाब लेकर बाजार बेचने चले जाती है वो बाजार में फूल बेची रही थी कि उसके पास एक रहक आता है ए लड़की, कितने का दिया एक फूल? ये फूल अच्छे तो है ना? हाँ हाँ, बहुत अच्छे है ठीक है, ये फूल अच्छे हुए तो हवेली के लिए तुम ही फूल लेकर आना इसी तरफ फूल बेचते बेचते मिश्टी और बोड़ी अम्मा का गुजारा चल रहा था एक दिन फूल बेचते बेचते मिश्टी ने देखा उसके बगल में एक सुन्दर लड़का बैठा सबजी बेच रहा था और नजरेच चुरा चुरा कर मिश्टी को देख रहा था मिश्टी को ये बहुत अजीब लगता है और वो गुसे से उस लड़के के पास जाती है ए तुम बार-बार मेरी तरफ क्यों देख रहे हो नहीं नहीं मैं तो बस ऐसे ही देख रहा था क्या मतलब मैं कि तुम्हें किसी भूतनी के तरह दिखती हूँ जो ऐसे ही देख रहे थे अरे ये क्या तुम इन साक्य पत्तों के साथ मेरी तस्वीर बना रहे हो ये तो बहुत ही सुन्दर है क्या तुम्हें ये अच्छा लगा? ओहो ये तो शानदार है लेकिन तुम इतने बड़े कलाकार होने के बावचुद्धे सबजियां क्यों बेच रहे हो? मेरा नाम राज है मैं बहुत बड़ा चितरकार बनना चाता था लेकिन क्या करें? पिता जी किशान है वो चाते हैं कि मैं उनके साथ खेती बाड़ी में उनकी मदद करूँ बस इसी लिए ये सबजिया बेचनी पड़ती है रुको, मैं राजा के घरवालों को बहुत अच्छे से जानती हूँ मैं रोज रुबा उनके महल में फूल पहुचा कर आती हूँ मैं उनसे तुम्हारे बात करूँगी वो जरूर कोई न कोई हल निकालेंगे क्या तुम सच कह रही हो? तुम मेरी लिए उनसे बात करोगी? मेरी दोस्त? हाँ, बिलकुल क्यों नहीं करूँगी? तुम तो मुझे अपने दोस्त कह रहे हो और अपने दोस्त के लिए इतना तो करूँगी ही ना? अगले दिल राजो के सिपाही फूल लेने मिश्टी के घर आते हैं वो मिश्टी के फूलों की बहुत तारीफ करते हैं और हर बार की तरह मिश्टी से सारे फूल ले लेते हैं मुद्रा लेते वक्त मिश्टी मुद्रा लेने से मना कर देती है और उन लोगों से कहती है नहीं नहीं, आज रहने दीजिए अच्छे सुनिए, वो मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त है राजू, वो बहुत अच्छे चितरकारी करते हैं क्या राजा जी के पास उनके लिए कोई काम मिल सकता है अरे वा, ये तो बहुत अच्छी बात है कुछ दिनों से राजा जी एक अच्छे चितरकार को ढून रहे हैं जिसे बहुती अच्छी चित्रकारी करना आता हो। यदि उसने अच्छा चित्र बनाया तो कल से महल के चित्र वही बनाएगा। उसे आज ही अपने साथ ले आना। मिष्टी फोरण राज के पास पहुँच जाती है। चलो चित्रकार राज मेरे साथ महल चलो तुम्हें अभी सही काम पर लगा दीती हूँ। तुम्हारा ये उपकार में कभी नहीं बूलूँगा मिष्टी तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। मिष्टी राज को अपने साथ में ले जाती है और राजा चित्रकार से प्रसन होकर उसे अपने महल में काम पर रख लेते हैं। धीरे धीरे करके कुछ दिन बीच जाते हैं। राज समची बेचने बाजार कई दिनों से नहीं आया था। ये देखकर मिष्टी उदास हो जात अच्छा लेकिन वो तो किसी बाहर के वैक्ति से नहीं मिलते। आप एक बार उन्हें जाकर बोलियो तो सहीं कह देना कि उनकी दोस्त मिष्टी आईए उनसे मिलने। ठीक है आप यहीं इंतजार कीजिए। उसके बाद सिपाही राज के पास संदेश लेकर जाता है। साहब चितरकार साहब का कहना है वो अभी आपसे नहीं मिल सकते। उनकी पास जब समय होगा वो आपसे खुद मिलने आएंगे। चुप हो जा, एक काम कर, मेरे बगीचे से गुलाबी गुलाब लेकर जा और उसे दे कर आ। देने के बाद तू वहाँ एक बार फिर देखना, गुलाब उसके हाथों में आते ही, वो तुझे कैसे याद करने लगता है। अच्छा चितरकार होने के कारण राज के महल में ब पनाया करता था, जिससे वो बहुत एहंकारी हो गया था, एक दिन मिष्टी गुलाबी फूल लेकर महल राज से मिलने जाती है, सिपाही भाई, गुलाब ले जाकर आप कलाकार राज को दे सकते हैं। और क्या कहूं उन से? कहना मिष्टी ने उनके लिए ये गुलाब भेजा है। कलाकार साहाब, एक लड़की आपके लिए ये गुलाब छोड़ कर गई है, उसे वहाँ मेच पर रख दो। गुलाब के रंग को देखकर राज कहता है, हाँ, यही तो वो रंग है, जिसे मैं र अगले सुम्हार राज मिष्टी से मिलने पहुचा, मुझे माफ कर देना मेरी दोस्त, मैं एंकारी हो गया था, अरे ये क्या राज, तुम्हे तो इस समय महल में होना चाहिए था, मुझे ऐसा मत कहो, मैं मानता हूँ कि मुझसे बूल हो गई, तुम ऐसा क्यों कह रही हो रा मैंने तुम्हे माफ किया, उसके कुछ समय बाद मिष्टी और राज शादी कर लेते हैं, और बुड़ी अम्मा के साथ एक सुखी जीवन व्यतीत करने लगते हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी, हमें कॉमेंट करके जरूर बताए, और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और हाँ दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबा कर अभी कर ले, तो मिलते हैं आप सभी से फिर किसी नई कहानी के साथ, तब तक की लिए आप अपना ध् जान रखे धन्नेवाब